गुड मॉर्निंग सभी दर्शकों का सक्सेस ग्रुप में बहुत बहुत स्वागत है। uttar pradesh की योगी आदित्यनाथ सरकार ने corona से निपटने के लिए सप्ताह में तीन दिन का लॉकडाउन लगा दिया है। आपको याद होगा, पहले weekend lockdown लगाया गया, उसके बाद दो दिन का लॉकडाउन लगाया गया और अब इसे बढ़ा करके तीन दिन का लॉकडाउन कर दिया गया है। तो आइए जान लेते हैं कि लॉकडाउन की टाइमिंग क्या होगी और इसकी गाइडलाइंस क्या हैं। ये जानकारी अपने साथियों को भी शेयर कर दीजिएगा ताकि लोग जो है घरों में रहें, स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें और corona से बचे रहें। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। uttar pradesh में तेज़ी से बढ़ते corona के मामले नित नए रिकॉर्ड बना रहे हैं। प्रदेश में इन दिनों तीन लाख इकतालीस हज़ार एक्टिव केस हैं। इन्हें देखते हुए यूपी सरकार रोज़ कोई न कोई नया कदम उठा रही है। पहले इससे निपटने के लिए कई जिलों में धारा 144 लगाई गई। फिर जब इससे भी बात नहीं बनी तो सूबे के 10 सबसे प्रभावित शहरों में night curfew लगाया गया, फिर उसका समय बढ़ाया गया। लेकिन रिकॉर्ड तोड़ते संक्रमण के नए मामलों को देखते हुए अब सरकार ने पूरे प्रदेश में तीन दिन कर्फ्यू लगाने का निर्णय लिया है। सरकार ने बताया कि इस दौरान पूर्ण रूप से बंदी रहेगी, लेकिन ज़रूरी चीज़ों की दुकानें और ज़रूरी सेवाएँ जारी रहेंगी। अब आप इसको गाइडलाइन समझ लीजिए, जो तीन दिन का लॉकडाउन लगाया गया है। शुक्रवार शाम से मंगलवार सुबह तीन दिन का सिर्फ ज़रूरी सेवाएँ, मेडिकल, किराना आदि छोड़कर सभी दुकानें व सेवाएँ स्थगित रहेंगी। केवल मेडिकल की शॉप्स खुलेंगी और किराने की दुकानें खुलेंगी। दूसरी बात, पहली बार मास्क ना लगाने पर एक हज़ार रुपये जुर्माना और दूसरी बार भी यही गलती की तो दस हज़ार रुपये का जुर्माना देना होगा। आवश्यक सेवाओं से जुड़े लोगों को पास जारी किए जाएंगे। मॉल, जिम, स्पा, ऑडिटोरियम बंद रहेंगे। रेस्तरां खुले रहेंगे, लेकिन केवल होम डिलीवरी की अनुमति होगी। वहां पर बैठ करके कोई खाना नहीं खा सकेगा। दूसरे राज्यों से आने जाने पर कोई रोक नहीं होगी। शादी समारोह में आयोजन के दौरान सिर्फ 50 लोगों को शामिल होने की अनुमति रहेगी। साप्ताहिक बंदी के अलावा पहले से चल रहा night curfew भी यूपी में जारी रहेगा।
दस ज़िलों में शाम को सात बजे से सुबह आठ बजे तक night curfew लगाया गया है। ये ज़िले हैं लखनऊ, प्रयागराज, वाराणसी, कानपुर नगर, गौतम बुद्ध नगर, गाजियाबाद, मेरठ और गोरखपुर। पंद्रह मई तक सभी स्कूल बंद रहेंगे। बोर्ड परीक्षाएं भी रद्द कर दी गई हैं। तो ये हैं लॉकडाउन की गाइडलाइंस। इसे आप खुद भी समझ लीजिए, इसका अनुपालन कीजिए और अपने साथियों को भी शेयर कर दीजिए। Okay, thank you.